नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है बिकम Farming यूट्यूब चैनल में। किसान भाइयों, आज की जो वीडियो है, इस वीडियो में धान को लेकर बहुत ही अच्छी तीन से चार वैरायटियां बताएंगे, जो कि टॉप बासमती धान की वैरायटियां हैं। किसान भाइयों, जैसे कि आप सब लोगों को पता है कि मई का महीना चल रहा है और किसान भाइयों, अगले महीने से पूरे देश में लगभग लगभग मानसून का जो आगमन हो जाएगा और इसके बाद किसान भाइयों, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, पंजाब, पश्चिम बंगाल, छत्तीसगढ़, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु और बिहार सहित पूरे देश में किसान धान की खेती की तैयारी में लग जाएंगे। ऐसे में पूरे धान की कई किस्मों की खेती की जाती है किसान भाइयों, लेकिन बासमती का कोई भी जोड़ तोड़ नहीं है। ये एक ऐसी मतलब किस्म है कि इसकी लगभग हर जगह पे ही खेती की जाती है और यह अपने स्वाद और सुगंध के लिए माना जाता है। बासमती धान की खेती करने का अगर आप भी प्लान बना रहे हैं तो किसान भाइयों, आपके पास कम से कम तीन से चार वैरायटियां हम लेके आए हैं बासमती धान की, जिनकी आप खेती करके बहुत ही अच्छी आप उपज इस वर्ष ले सकते हैं। तो किसान भाइयों, वीडियो की तरफ तो बढ़ते हैं और बात करेंगे उन किसान भाइयों उन किस्मों के बारे में, बासमती धान की टॉप अच्छी किस्मों के बारे में। अगर चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके पास वाली घंटी दबा लीजिए। तो किसान भाइयों, बढ़ते वीडियो की तरफ तो बात करते हैं सबसे नंबर एक जो वैरायटी है, इस वैरायटी का क्या नाम है। तो नंबर एक पे जो किसान भाइयों वैरायटी आ रही, इस वैरायटी का नाम है पूसा आठ सौ चौंतीस। किसान भाइयों, ये किस्म जो है पूसा आठ सौ चौंतीस एक अच्छी उपज वाली बासमती धान की एक बेहतरीन किस्म है। इस किस्म को किसान भाइयों भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान ने विकसित किया है और इसमें रोगों से लड़ने की क्षमता अधिक पाई जाती है और किसान भाइयों इसके ऊपर झुलसा रोग का कोई भी असर नहीं पड़ता है। और पूसा आठ सौ चौंतीस की बात करें तो ये किस्म किसान भाइयों अर्धबौनी किस्म है और इसमें तेज हवा और आंधी चलने पर किसी भी प्रकार का फसल पे कोई प्रभाव नहीं पड़ता, ना ही फसल गिरती है। खास बात यह है किसान भाइयों, यह जो किस्म है एक सौ पच्चीस से एक सौ तीस दिन में पककर तैयार हो जाती है। और किसान भाइयों, इस किस्म की अगर आप एक सौ तीस दिन के बाद भी कटाई कर सकते हैं, एक सौ पच्चीस से तीस दिन तक तैयार हो जाती है। और अगर किसान भाइयों इस किस्म की पैदावार की बात करें तो किसान भाइयों इस किस्म से आप साठ से सत्तर कुंटल प्रति हेक्टेयर तक आप उत्पादन ले सकते हैं। किसान भाइयों, साठ से सत्तर कुंटल प्रति हेक्टेयर आप इससे उत्पादन ले सकते हैं, यानी पच्चीस से तीस कुंटल प्रति एकड़ तक आप इससे उत्पादन ले सकते हैं। वहीं किसान भाइयों, अगर अगली किस्म की बात करें तो अगली किस्म दूसरे नंबर पे है पंत धान बारह। पंत धान बासमती किस्म की एक बेहतरीन किस्म में यह भी मानी जाती है और एक कम समय में पककर तैयार हो जाती है। इसकी उपज क्षमता भी अन्य बासमती किस्मों के मुकाबले अधिक है। अगर किसान भाई इसकी खेती करते हैं तो किसान भाई इसकी सबसे बड़ी बात है कि ये किस्म एक सौ दस से एक सौ पंद्रह दिन में फसल तैयार होकर पककर तैयार हो जाती है। और किसान भाइयों, इस पंत धान को भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद ने पंत यूनिवर्सिटी और ऑफ एग्रीकल्चर एंड टेक्नोलॉजी के साथ मिलकर विकसित किया है और इसीलिए इसका नाम पंत दिया गया है। किसान भाइयों, अगर इसकी हम उपज की बात करें कि इसकी उपज कितनी है तो पैदावार किसान भाइयों इससे आप 70 से 80 कुंटल प्रति हेक्टेयर तक आप इससे पैदावार ले सकते हैं। वहीं तीसरी किस्म की किसान भाइयों हम बात करें तो तीसरी किस्म हमारी कौन सी आती है, तो किसान भाइयों जो तीसरी है वो है सुकाष्ट के धान। सुकाष्ट के धान एक बासमती किस्म की एक ये भी अच्छी किस्म, उपज अच्छी उपज देने वाली किस्म है। इसे किसान भाइयों शेरे कश्मीर कृषि विज्ञान और प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय ने विकसित किया है। यह भी एक अर्धबौनी किस्म है और इसमें तेज हवा चलने का कोई भी असर नहीं दिखाई देता। किसान भाइयों, यह एक सिंचित धान की किस्म है जिसकी सबसे अधिक खेती जम्मू कश्मीर में की जाती है। इस फसल को तैयार होने में 135 से 40 दिन का समय लगता है और किसान भाइयों अगर इसकी पैदावार की बात की जाए तो इससे भी 60 से 70 कुंटल तक आप पैदावार प्रति हेक्टेयर से ले सकते हैं। और किसान भाइयों सबसे इसकी बात खासियत यह है कि यह सूखा जल भराव और खारा पानी जहाँ भी होता है वहां पर भी ये आसानी से अपने आप को सहन कर सकती है और वहां पर भी ये अच्छी पैदावार निकाल कर देती है। वहीं किसान भाई अगर हम चौथी किस्म की बात करें तो हमारी जो चौथी किस्म है ये है पूसा चौदह एक सौ एक। किसान भाई ये है चौदह जीरो एक, गलती हो गई किसान भाई, पूसा चौदह जीरो एक। पूसा चौदह जीरो एक को भारतीय कृषि अनुसंधान सहयोग से भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद में विकसित किया गया है। यह एक बासमती किस्म की अर्धबौनी किस्म में आती है। किसान भाई एक चीज बताना चाहेंगे, जितनी भी अर्धबौनी किस्म है इन पे तेज हवाओं का कोई भी असर नहीं होता है और ये हवा में गिरती भी नहीं है और अच्छी पैदावार निकाल कर देती है। इसकी फसल की अगर बात की जाए तो ये 135 से 40 दिन में पककर तैयार हो जाती है। रोग प्रतिरोधी किस्म है। इसकी खेती नॉर्थ इंडिया के सिंचित क्षेत्रों में की जाती है। वहीं किसान भाई अगर इसकी उपज की बात की जाए तो तकरीबन 50 से 55 कुंटल प्रति हेक्टेयर आप इससे किसान भाई उत्पादन ले सकते हैं। तो किसान भाई ये हमने आपको चार किस्में बताई थी जो कि बहुत ही एक अच्छी और टॉप की किस्में हैं बासमती धान की, जिससे आप इसकी खेती करके एक अच्छी पैदावार इनसे ले सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं हमारे द्वारा दी गई जानकारी से आप संतुष्ट होंगे। जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके पास वाली घंटी दबा लीजिए। धन्यवाद।